बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students. Today I am going to share with you the whole book long important questions of F S C and I C S part one physics. Physics की बुक में कौन कौन से क्वेश्चंस जो हैं पार्ट वन में वो इंपॉर्टेंट हैं, आज हम वो डिस्कस करेंगे। मैं आपसे एक एक चैप्टर वाइज अच्छे तरीके से वो सारे क्वेश्चंस डिस्कस करूंगी ताकि आपको अच्छी तरीके से पता चल जाए कि कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीवियस पास्ट पेपर्स में बहुत दफ़ा रिपीट हुए हैं और वो इंपॉर्टेंट भी हैं, और साथ ही हम स्मार्ट सिलेबस को भी फॉलो करेंगे। और इससे पहले जो मैंने पार्ट टू के लिए जो लॉन्ग क्वेश्चंस बताए थे जो इंपॉर्टेंट है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से जो फर्स्ट टाइम का पेपर था वो हमारा एटी टू नाइन्टी परसेंट जो है वो वही क्वेश्चंस आए थे जो मैंने मार्क करवाए थे, और सेकंड टाइम में हंड्रेड परसेंट वही लॉन्ग क्वेश्चंस आए थे जो मैंने मार्क करवाए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि इतना अब पता अंदाज़ा हो जाएगा, आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा इस वीडियो के बाद कि आप आसानी से बता सकते हैं अपने एक्सपीरियंस से, फिर आप इसको शेयर कर सकते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस और किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो Physics की बुक में इंपॉर्टेंट होते हैं। So let's start with chapter number one, measurements. Measurement से स्टार्ट करते हैं और मेजरमेंट में सबसे पहले जो आपके हम ये भी ध्यान रखेंगे कौन से क्वेश्चन स्मार्ट सिलेबस में हैं और साथ ही साथ वो इम्पोर्टेंट भी हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन के एतबार से हम बात करें, ये याद रखें शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, जैसे मैंने आपको बताया कि तमाम एक्सरसाइज के शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस और जो चैप्टर के अंदर जैसे ये बेस यूनिट, सप्लीमेंट्री यूनिट, छोटी छोटी जो डेफिनेशंस हैं ये चैप्टर के अंदर से आप ये करते हैं तो वो फिजिकल क्वांटिटीज़ और इस तरह से, तो ये सारी इंपॉर्टेंट ये होती हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के अंदर। और जिन स्टूडेंट्स ने सिर्फ पास होना है उनके लिए अगर वो शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं, तमाम एक्सरसाइजेज अच्छी से तैयार कर लें आप, अलेवन चैप्टर्स हैं, अलेवन चैप्टर्स के तमाम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस और जो आपके चैप्टर्स के अंदर छोटी छोटी डेफिनेशंस अगर वो वो याद कर लेते हैं तो इंशाल्लाह फोर्टी फोर मार्क्स के जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस हैं वो आपको पूरे फोर्टी फोर मार्क्स मिलेंगे। आ, ये मैं आपको बताती हूँ क्योंकि बता सकती हूँ अपने पास्ट एक्सपीरियंस से, क्योंकि मैं पेपर मार्किंग भी करती रही हूँ बोर्ड के पेपर्स की, तो मुझे अंदाज़ा है कि जब आप शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में बगैर किसी गलती के और सही एक्यूरेट आंसर लिखेंगे तो आपको उसके पूरे नंबर मिलते हैं। तो पूरे 44 मार्क्स आपको वहाँ से आप अटेन कर सकते हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस की तैयारी करके और ईजिली पास हो सकते हैं, क्योंकि 28 मार्क्स आपको चाहिए पास होने के लिए, तो ईजिली 44 मार्क्स आपको वहाँ से मिल जाते हैं। हम जो आज बात करें, हम ये मैं उन बच्चों के लिए कर रही हूँ कि जिन्होंने अब रिवीजन करनी है और इंशाल्लाह फुल मार्क्स लेने पूरे पेपर में 85 आउट ऑफ 85, और अब रिवीजन के वक्त वो सिर्फ उन क्वेश्चंस पे फोकस करना चाहते हैं जो क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पास्ट पेपर्स में आए हैं और जहां से वो मार्क्स आसानी से फुल मार्क्स अटेन कर सकते हैं। तो इसलिए अब ये मैं आपको बता रही हूँ कि कौन कौन से लॉन्ग क्वेश्चन आपने करने हैं। चैप्टर नंबर वन में से शॉर्ट क्वेश्चंस तो मैंने आपको बताया कि वो तो सारे ही बीच में से आप एक्सरसाइज के करें और बीच में से डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट होती हैं। लॉन्ग क्वेश्चन के हवाले से जब हम बात करते हैं तो चैप्टर वन में से पास्ट पेपर में जो आया हुआ क्वेश्चन है एक आ, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी का क्वेश्चन। प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी क्या है, इसकी आपने जो एग्जांपल्स हैं इसके साथ प्रिसीजन और प्रिसीजन कैसे कैलकुलेट करनी है, एक्यूरेसी कैसे कैलकुलेट करनी है और ये होती क्या है और ये एंड पे इसका कंक्लूजन, ये कंप्लीट आप इसका आंसर लिखेंगे लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर में। ये प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी आपका फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है जो आपने अटेम्प्ट करना है। उसके बाद जो दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन इस चैप्टर में है, assessment of total uncertainty in the final result, ये पॉसिबल हो सकता है इसमें से वो आपके ये पांच इसके सब जो हैं वो सेक्शंस हैं, आप इन पांच तरीकों में से आपने कोई से दो वो आपसे पूछ सकते हैं। तो ये जो भी वो पूछेंगे आपसे, आपने विद एग्जाम्पल, क्योंकि इसमें और कोई तरीका नहीं है इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का, ये जो एग्जाम्पल्स उन्होंने अंदर साथ दी हुई हैं ये आपने अटेम्प्ट करनी है। तो ये दूसरा लॉन्ग हो गया आपका इस चैप्टर का जो कि आ सकता है आपके पेपर में। और उसके अलावा लास्ट जो लॉन्ग क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट है वो डायमेंशंस ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़। जब आपसे वो डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़ कहेंगे तो आपने डायमेंशन एनालिसिस को डिफाइन भी करना है, साथ ही एग्जांपल्स भी आपने साथ उसके कोट करनी है। इसमें ये ड्राइविंग द पॉसिबल फार्मूला ये आपके स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है, तो आपने आपको डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़ की डेफिनेशन विद एग्जाम्पल्स और to check the homogeneity of the physical equation, ये भी आपने इसके अंदर ही करना है अटेम्प्ट। ड्राइविंग द पॉसिबल फार्मूला ये चूंकि इंक्लूडेड नहीं है आपके स्मार्ट सिलेबस में, इसलिए हम इसको इंक्लूड नहीं करेंगे। तो ये तीन लॉन्ग क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैप्टर में से आ सकते हैं। एक मैंने आपको बताया जो सबसे पहला क्वेश्चन प्रिसीजन एक्यूरेसी का, दूसरा मैंने असेसमेंट ऑफ टोटल अनसर्टेनिटी का क्वेश्चन आपको बताया और तीसरा question dimension of physical quantity. ठीक है, तो ये तीन क्वेश्चन हैं जो कि फर्स्ट चैप्टर में से आपके as a long question important है। ये देखिए आपको नजर आ रहा है, ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में ये एक्सरसाइज क्वेश्चंस होते हैं। ये आपने जो जो स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड है वो आपने सारे करने हैं इसके अंदर, ताकि कोई बाद में इसमें आपको शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में आपको कंप्लीट मार्क्स आपको मिल सकते हैं। पास होने के लिए बहुत ज़रूरी है वो। अच्छा, दूसरी बात यह कि बच्चे ये पूछते हैं कि स्कीम्स फॉलो कर लें। स्कीम्स को मैं बिल्कुल प्रेफर नहीं करूँगी और अभी मेरे साथ फिर मुझसे पास्ट अपने स्टूडेंट्स ने एक्सपीरियंस शेयर किया, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स ने, कि उन्होंने स्कीम्स को फॉलो किया था और उसमें से क्वेश्चन नहीं आए। मैं आपको हमेशा मना करती हूँ कि स्कीम्स को फॉलो मत करें। स्कीम्स में से अक्सर ऐसा होता है कि आप जिस स्कीम के तहत पेपर तैयार करते हैं बाद में वो, वो जो स्कीम है के अकॉर्डिंग पेपर नहीं आता। तो I will never जो है will never go with the scheme. मैं कभी भी स्कीम के साथ नहीं जाऊंगी, ना ही उसको प्रेफर करूंगी और ना ही रेकमेंड करूंगी। ठीक है, अच्छा, उसके बाद आ जाता है चैप्टर नंबर टू, उसमें वेक्टर्स एंड इक्विलिब्रियम का चैप्टर है। इसमें डेफिनेशंस ये जो शुरू की हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वेक्टर्स की और ये रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम, ये डेफिनेशंस हैं सारी। एडिशन ऑफ वेक्टर्स हैं, रिजल्टेंट वेक्टर क्या होता है, वेक्टर सब्ट्रैक्शन क्या है, multiplication of vector by scalar, null unit vector, null vector, equal vector, ये सारी डेफिनेशंस हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आपको, अ, ये आपने सारी एज अ डेफिनेशन ही आप तैयार करेंगे। हम चूँकि इस वक्त बात करें लॉन्ग के हवाले से, तो लॉन्ग के हवाले से जो है वो फिर हम आगे बढ़ेंगे। और ये पोजीशन वेक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, ये तो आपके एक्सरसाइज क्वेश्चन में भी है ना, तो ये आपने ज़रा डेफिनेशन वाइज, ये है लॉन्ग क्वेश्चन आपका पहला जो इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है इस चैप्टर का, vector addition by rectangular components, यानी रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स के जरिए से वेक्टर एडिशन कैसे करते हैं। इसमें आपने इसका पूरा इसको एक्सप्लेन करना है जैसे उन्होंने किया हुआ है, और विद डायग्राम मैंने आपको जैसे सिखाया था आपने उसी तरीके से ये पहला लॉन्ग क्वेश्चन है इस चैप्टर का जो कि इंपॉर्टेंट है, जो आपने करना है। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स, इसमें दो सब क्वेश्चंस हैं जो कि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं, या तो स्केलर और dot product of the vectors, ठीक है, ये लॉन्ग क्वेश्चन आता है। इसकी पांच करैक्टरिस्टिक्स के साथ आपने इसको लिखना होता है, डेफिनेशन लिखेंगे, साथ इसकी ये इक्वेशन है जो इसकी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन और इसकी ये जो एग्जाम्पल है ये सारी आप कोट करेंगे। ये पूरा क्वेश्चन, ये इसकी पांच करैक्टरिस्टिक्स हैं, या तो ये वाला क्वेश्चन आता है या फिर दूसरा है वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट जिसको कहते हैं, ये भी विद इट्स इसकी राइट हैंड रूल भी इसमें, इसमें डेफिनेशन आती है, एक्सप्रेशन आती है, डायग्राम्स हैं, राइट हैंड रूल है और ये इसकी करैक्टरिस्टिक्स हैं। तो ये भी, ये दोनों क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट हैं इसके अंदर, स्केलर प्रोडक्ट वाला भी और वेक्टर प्रोडक्ट वाला भी। उसके बाद आ जाता है torque, write a note on torque, ये भी कंप्लीट क्वेश्चन, ये भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन आ गया इसके अंदर जो कि इंपॉर्टेंट है। और यहाँ तक यानी अब ये कितने मैंने आपको लॉन्ग बताए हैं, एक टॉर्क वाला क्वेश्चन लॉन्ग के तौर पे इंपॉर्टेंट बताया है, वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट वाला आपको बताया है मैंने लॉन्ग के तौर पे, और इसके अलावा मैंने आपको स्केलर प्रोडक्ट और dot product of the vectors के बारे में बताया है, और, अ, उसके बाद जो एक आखिरी मैंने आपको क्वेश्चन बताया है वो vector addition by rectangular components, यानी ये मैंने आपको question one two three and four, four long questions जो है मैंने आपको बताए हैं इंपॉर्टेंट इस चैप्टर से, ठीक है। तो ये आपने अच्छे से प्रिपेयर करने हैं चैप्टर नंबर टू से। अब आ जाते हैं हम चैप्टर नंबर, ये देखें ये एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं शॉर्ट के लिए, ये आपने अच्छे से प्रिपेयर करने हैं सारे जो जो स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड हैं। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं हम अपने चैप्टर नंबर थ्री पे जो कि है मोशन एंड फोर्स। इसमें भी ये शुरू में सारी डेफिनेशंस हैं, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, वेलोसिटी क्या है और एक्सेलरेशन क्या है, ये सारी इसके अंदर भी सब, अ, जो है वो डेफिनेशंस हैं, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एवरेज एक्सेलरेशन, इसी तरह uniform velocity, average velocity, instantaneous velocity, variable velocity, ये सारी ये जो है डेफिनेशंस हैं इसके अंदर, ठीक है। वो तो शॉर्ट में आप करेंगे। लॉन्ग की अगर हम बात करें तो लॉन्ग में जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसमें हम आ जाते हैं सबसे पहले आ, आगे बढ़ते हैं लॉन्ग के तौर पे। तो सबसे पहला जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो ये है मोमेंटम और momentum and Newton second law of motion. Momentum की डेफिनेशन और मोमेंटम का जो ताल्लुक है न्यूटन सेकंड लॉ के साथ, वो जिसमें इम्पल्स भी आपका आ जाएगा, ठीक है। अब ये शॉर्ट के शॉर्ट वाइज भी इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग वाइज दोनों तरीके से इंपॉर्टेंट है। मोमेंटम और उसका जो रिलेशन है momentum and Newton second law of motion के साथ और इम्पल्स की डेफिनेशन, ये आपका लॉन्ग के तौर पे भी आ सकता है और इसमें से शॉर्ट भी आ सकता है। तो ये क्वेश्चन है आपका। दूसरा जो अहम क्वेश्चन है इसमें मोमेंटम के साथ अटैच करके कि define momentum and explain the law of conservation of momentum, ये दूसरा अहम सवाल है। ये कंप्लीट आपने विद डायग्राम इसकी ये पूरी एक्सप्लेनेशन एंड रिजल्ट तक यहाँ तक आपने इसको करना होता है कि law of conservation of momentum वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है इसका दूसरा अहम सवाल। उसके बाद इलास्टिक एंड इन इलास्टिक कलिजन, इसमें ये भी शॉर्ट के तौर पे भी आ सकता है विद एग्जांपल्स। और फिर आप इसको elastic collision in one dimension, ये जो पूरा क्वेश्चन है ये बहुत तरीकों से आ सकता है पेपर में। वो आपको कहेंगे कि derive the define elastic collision and explain the elastic collision in one dimension for the, ये जो आखिर में ये जो ये वाली लाइन है कि when the velocity of approach is equal to the magnitude of relative velocity of separation, या relative velocity, prove that relative velocity of approach is equal to the magnitude of relative velocity of separation. तो आपने यहाँ तक ये क्वेश्चन का अटेम्प्ट करना है। या फिर अगर वो आपको कहते हैं कि evaluate the velocity of first ball after collision and velocity of second ball after collision, तो फिर आपने we one prime और we to prime की वैल्यूज भी इसके साथ आपने कैलकुलेट करनी है। या फिर अगर इनके कोई केसेस दे देते हैं आपको elastic collision in one dimension में, ये जो केसेस हैं कि one M one is equal to M two या M one is equal to M two and V two is equal to zero, ये पांच केसेस हैं इसके, ये भी हम देखते हैं। और उसके बाद सॉरी चार केसेस हैं इसके, when a light body collides with a massive body at rest and when a massive body collides with a light stationary body. तो ये ये क्वेश्चन आपको चाहे तो वो यहाँ तक दे दें, ठीक है, रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच बराबर होती है रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन की, या फिर आपसे V one prime V two prime आपने निकालनी हो, ज़्यादातर ये यहीं तक आता है कि रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच जो है वो प्रूव करें रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन के बराबर है। तो आपने इलास्टिक कोलिजन को डिफाइन करके फिर ये पूरा क्वेश्चन लिखेंगे elastic collision in one dimension, साथ इसकी डेरिवेशन करेंगे और यहाँ तक आप इसको अटेम्प्ट करते हैं जब प्रूव करना होता है कि वेलोसिटी ऑफ अप्रोच जो है वो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन के बराबर है, ठीक है। और अगर V one prime V two prime कहेंगे तो आप ये रिजल्ट्स भी साथ लिखेंगे। उसके अलावा अगर ये कुछ भी नहीं आपसे पूछते, सिर्फ डायरेक्ट केसेस पूछ लेते हैं कि prove that we what is the value of V one prime and V two prime one M one is equal to M two या एम वन एम टू जो है वो बराबर हैं और we to zero है। ये चार केसेस में से कोई दो केस आपको दे देंगे या तीन केस इस तरह से करके वो पूछ लेते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको बहुत इंपॉर्टेंट है elastic collision in one dimension वाला, इसके साथ इसकी डेफिनेशन भी आ सकती है इलास्टिक कोलिजन की, ठीक है। तो ये थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। फोर्थ में ये force due to water flow, ठीक है, ये भी वो छोटा सा क्वेश्चन है, force due to water flow, ये भी वो आपको लॉन्ग में दे सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद लास्ट इस चैप्टर का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो प्रोजेक्टाइल मोशन का है, जो कि बहुत अहम है। Last but not the least, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रोजेक्टाइल मोशन का। ज़्यादातर इस प्रोजेक्टाइल मोशन को आपने डिफाइन करना होता है और उसके साथ इसके केसेस आते हैं कि हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल को आप एवेल्युएट करके बताएं, या फिर दूसरी चीज़ इसकी है time of flight, time of flight को कैलकुलेट करके बताएं, और रेंज ऑफ द प्रोजेक्टाइल और मैक्सिमम रेंज, ठीक है। तो ये तीन केसेस में से कोई से दो केसेस वो आपको पूछ लेते हैं कि define projectile motion and evaluate the height of the projectile and time of flight, या evaluate the time of flight and the range of the projectile with maximum range. यानी कोई से दो केसेस आपको दे देंगे तो फिर आपने इसको प्रोजेक्टाइल मोशन को डिफाइन करना है पहले सिर्फ, और डिफाइन करने के बाद ये सारा अटेम्प्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपने गौर से क्वेश्चन पढ़ना है, क्वेश्चन में जो उन्होंने पूछा होगा, यानी हाइट ऑफ प्रोजेक्टाइल अगर पूछी है और या रेंज के बारे में पूछा है या टाइम ऑफ फ्लाइट के बारे में पूछा है, तो आपने सिर्फ वही वाले केसेस इसके अटैम्प्ट करने हैं। फिर आपने सारा इसको अटैम्प्ट नहीं करना, यानी क्वेश्चन आपने बड़े ध्यान से करना है और उसके अकॉर्डिंग आपने उसका आंसर लिखना है टू the point और कंप्लीट आंसर लिखना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको क्वेश्चंस बता दिए चैप्टर नंबर थ्री के, जो कि इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस थे चैप्टर थ्री में। और अब चलते हैं हम अपने चैप्टर नंबर फोर की तरफ। ये देखें इसके एक्सरसाइज क्वेश्चंस मैं बार बार बता रही हूँ, इसमें से जो आपके स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड हैं वो आपने सारे करने हैं, इसमें से कोई चॉइस नहीं करनी, ताकि शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस जो हैं वो आपके अच्छे से अटैम्प्ट हों, उसमें आपके पूरे मार्क्स आएंगे। अच्छा, उसके बाद चैप्टर नंबर फोर में वर्क एंड एनर्जी का चैप्टर है। Work done by a constant force, ये, ये शॉर्ट के तौर पे आता है क्योंकि कांस्टेंट फोर्स में कोई इतनी ज़्यादा डेरिवेशन नहीं है, सिर्फ ये एक्सप्रेशन आता है एफ डॉट डी वाला और इसको आप खोलेंगे क्योंकि कांस्टेंट फोर्स है, तो ये इसमें से ज़्यादातर शॉर्ट आता है। लॉन्ग के लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लॉन्ग के लिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है work done by a variable force. तो आप इसी को पहला इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन कंसीडर करें, ठीक है, कि work done by a variable force, ये कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन जो इस चैप्टर में से मैं आपको बता रही हूँ कि जो लॉन्ग के तौर पे आता है, work done by variable force. उसके बाद जो सेकंड अहम सवाल है वो है work done by the gravitational field, उसमें भी ये सारे सारा क्वेश्चन आएगा, work done by a gravitational field. उसके बाद अगला जो लॉन्ग क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, ये सारी डेफिनेशंस हैं बीच में। अगला लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है आपको वर्क एनर्जी प्रिंसिपल, ठीक है, वर्क एनर्जी प्रिंसिपल। और उसके बाद जो अहम लॉन्ग क्वेश्चन है वो है absolute, absolute potential energy. Absolute potential energy का क्वेश्चन लॉन्ग काफ़ी लिखने में भी काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर डेरिवेशन और एक्सप्लेनेशन है, और ये एक अहम, क्योंकि याद रखें Physics में ज़्यादातर डेरिवेशंस वाले क्वेश्चंस जो हैं जिनमें ज़्यादा डेरिवेशन होती है वो अहम होते हैं। तो ये एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी भी बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन है। एस्केप वेलोसिटी भी इसके साथ आप कर सकते हैं कि एस्केप वेलोसिटी भी अनदर लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, ठीक है, व्हाट डिफाइन एस्केप वेलोसिटी और इसकी ये छोटी सी डेरिवेशन है। और उसके बाद inter conversion of potential energy and kinetic energy, ये भी लॉन्ग क्वेश्चन में भी में ही कंसीडर होगा, ठीक है। तो ये इतने यानी वन टू।
थ्री जो आपका एब्सोल्यूट पोटेंशियल एनर्जी वाला वो थर्ड, और फोर्थ हो गया वर्क एनर्जी प्रिंसिपल जो मैं आपको बता रही हूँ। और उसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो है work done by a gravitational field, और सिक्स्थ क्वेश्चन जो अहम है लॉन्ग वो है work done by a variable force. ये छः सवाल हैं इस चैप्टर में से। मैक्सिमम एक चैप्टर में से छः लॉन्ग क्वेश्चन हैं और, अ, मिनिमम जो है वो थ्री टू फोर क्वेश्चंस होते हैं जो कि लॉन्ग अहम होते हैं। तो मैं आपको हर चैप्टर में से आप देख रहे हैं एक जैसे सवाल अहम नहीं होते, किसी में थ्री क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, किसी में फोर क्वेश्चंस, लेकिन मैक्सिमम सिक्स क्वेश्चंस हैं जो हर एक चैप्टर में से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो इस चैप्टर में मैंने आपको सिक्स क्वेश्चंस बताए हैं। अच्छा, उसके बाद चलते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ जो कि है हमारा chapter number five, circular motion. Circular motion में देखते हैं कितने लॉन्ग क्वेश्चन अहम हैं। तो ये तो डेफिनेशंस है सारी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर एक्सेलरेशन। ये आप कह सकते हैं long question, relation between angular and linear velocities. छोटी सी डेरिवेशन है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। ये अहम लॉन्ग क्वेश्चन हो सकता है एक पहला। उसके बाद जो दूसरा अहम और बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन है, बड़ी दफ़ा पेपर्स में आया हुआ है, वो है सेंट्रीपिटल फोर्स। ये सेंट्रीपिटल फोर्स की विद डायग्राम और ये इसकी डेरिवेशन, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है सेंट्रीपिटल फोर्स वाला। ये दूसरा सवाल हो गया। आ, तीसरा आपका हो सकता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये भी अहम लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे आ सकता है, ठीक है। और एंगुलर मोमेंटम की तो ज़्यादातर डेफिनेशन ही मांगते हैं, वो इसमें शॉर्ट में ही आप कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो तीन सवाल अभी मैंने आपको बताया, ये भी डेफिनेशन है law of conservation of angular momentum. चौथा सवाल है आपका रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का, लेकिन रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी के लिए आपको सिर्फ वो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का नहीं पूछेंगे, वो कहेंगे define rotational kinetic energy and prove that, या बताएँ, ये वो कहेंगे कि, कि the disc और a hoop reach the bottom first, कि कौन में से डिस्क या इनमें से कौन जो है डिस्क या हुप, इनमें से कौन जो है वो पहले बॉटम पे आता है when rolling down through an inclined plane, यानी जब इंक्लाइंड प्लेन से वो रोल डाउन करते हैं तो डिस्क या हुप में से कौन पहले बॉटम पे आता है, तो ये वो आपसे प्रूव कराएँगे वो साथ, ठीक है। तो आपने रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी को जो है वो सिर्फ डिफाइन करना है और उसके बाद आपने उसकी रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी डिस्क की भी निकालेंगे, हुप की भी निकालेंगे और फिर प्रूव करके बताएँगे रिजल्ट में कि कौन पहले पहुँचा है। तो ये एक अहम लॉन्ग क्वेश्चन है इस चैप्टर का। आगे स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड आपके पास ये रियल एंड अपरेंट वेट वाला क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो इसके बाद मेरा ख्याल है एज सच कोई ये तो शॉर्ट में ही आता है, कोई लॉन्ग क्वेश्चन इस चैप्टर में आपके स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है। अब हम देख लेते हैं कि कितने लॉन्ग मैंने आपको बताए हैं इस चैप्टर के। इस चैप्टर का मैंने आपको ये rotational kinetic energy of disc and hoop वाला क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद मैंने जो आपको क्वेश्चन दूसरा बताया था वो मैंने आपको बताया मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला। तीसरा मैंने आपको बताया इसमें, आ, सेंट्रीपिटल फोर्स वाला, और चौथा मैंने आपको क्वेश्चन बताया था Relation between angular and linear velocities. बस, तो ये चार सवाल इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन हैं, इंशाल्लाह इसी में से आपको पेपर में आएगा। उसके बाद हम चलते हैं, क्योंकि आगे जो क्वेश्चन है इस चैप्टर के वो स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है। उसके बाद आते हैं हम अपने चैप्टर नंबर सिक्स में, फ्लूइड डायनामिक्स। फ्लूइड डायनामिक्स में कौन से लॉन्ग क्वेश्चन है? तो टर्मिनल वेलोसिटी सबसे पहला लॉन्ग क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट। उसके बाद सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, ठीक है। थर्ड लॉन्ग क्वेश्चन इसमें है बर्नौलीज इक्वेशन, बहुत इंपॉर्टेंट विद डायग्राम और हर चीज़ डेरिवेशन के साथ आप करेंगे तो इंशाल्लाह पूरे नंबर मिलेंगे। तो ये थर्ड लॉन्ग क्वेश्चन है। अब बर्नौलीज इक्वेशन की एप्लीकेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको वो अलग से इसकी एप्लीकेशंस भी पूछ सकते हैं कि define Bernoulli's equation and prove the result for Torricelli's theorem, या relation between speed, what is the relation between speed and pressure, या आपको वेंचुरी रिलेशन डिराइव करने के लिए कहेंगे। तो बर्नौलीज इक्वेशन की एप्लीकेशंस भी लॉन्ग में अलग से आ सकती हैं, इकट्ठा तो नहीं आएगा, या तो वो बर्नौली इक्वेशन पूछेंगे या उसकी कोई ना कोई एप्लीकेशन आपको एक या दो दे देंगे, ठीक है, लॉन्ग में। तो एप्लीकेशंस ऑफ बर्नौली इक्वेशन ये तीनों, एक ये लॉन्ग हो गया, दूसरा मैंने बर्नौली इक्वेशन बताया, तीसरा इसमें मैंने आपको अहम क्वेश्चन बताया इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी का, और चौथा लॉन्ग मैंने आपको बताया है इसमें टर्मिनल वेलोसिटी, ठीक है। तो ये मैंने आपको इस चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन बताए हैं। अब आ जाते हैं हम अपने चैप्टर नंबर सेवन की तरफ, ऑसिलेशंस जिसका नाम है। इसमें कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं? इसमें सबसे पहले जो लॉन्ग क्वेश्चन जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो simple harmonic motion and uniform circular motion. इससे पहले ये जितनी भी हैं ये डेफिनेशंस हैं, वाइब्रेशन क्या होता है, टाइम पीरियड क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ये सारी डेफिनेशंस हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन में simple harmonic motion and uniform circular motion, ये पहला लॉन्ग इस चैप्टर का हो गया। उसके बाद इसमें अच्छा, अब ये पूरा लॉन्ग क्वेश्चन इकट्ठा नहीं आता, ये या तो ज़्यादातर जो इसका केस आता है या तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का दे देंगे या आपको इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन इसकी कैलकुलेट करने के लिए दे देंगे। आपने क्वेश्चन को गौर से पढ़ना है और जो वो केस आपसे मांग रहे होंगे आपने सिर्फ वही इसके अंदर इवेल्युएट करके देना है। ये जो शुरू की डिस्क्रिप्शन है और डायग्राम है, ये वाली एक्सप्लेनेशन, ये तीनों के लिए एक जैसी है। डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट करने से पहले भी यही एक्सप्लेनेशन आएगी और यही डिस्क्रिप्शन आएगी विद डायग्राम, और चाहे आप वेलोसिटी कर लें चाहे आप एक्सेलरेशन कर लें, तीनों के लिए ऊपर वाली ये वाली जो एक्सप्लेनेशन है ये सेम है, ठीक है। तो पहला long question chapter number seven का simple harmonic motion and uniform circular motion वाला है, जिसमें इन तीनों में से कोई भी केस आपको वो दे सकते हैं। दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो है वो फेज, ठीक है। तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन है और हॉरिजॉन्टल मास स्प्रिंग सिस्टम वाला, उसमें इसकी ये सारी चीज़ें आपने इसकी एंगुलर फ्रिक्वेंसी, इसका टाइम पीरियड, इसकी आपने डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, ठीक है, मैक्सिमम वेलोसिटी और ये सारी चीज़ें इसमें आपने निकालनी है। चौथा लॉन्ग क्वेश्चन सिंपल पेंडुलम, ज़्यादातर लॉन्ग ही है इसमें। पांचवा लॉन्ग क्वेश्चन है energy conservation in simple harmonic motion, ये इसका पांचवा लॉन्ग क्वेश्चन है। और बाकी आगे ये सारी डेफिनेशंस हैं, फ्री एंड फोर्स्ड ऑसिलेशंस क्या होती हैं, रेजोनेंस क्या होती है, ये सारी इसकी डेफिनेशंस हैं। तो मैंने जो आपको पांच लॉन्ग इसमें से आपको बताए हैं, एनर्जी कंजर्वेशन वाला, सिंपल पेंडुलम, उसके अलावा मैंने आपको बताया है थर्ड वाला जो है ये वाला कि हॉरिजॉन्टल मास स्प्रिंग सिस्टम, उसके बाद मैंने आपको बताया फेज़ वाला फोर्थ क्वेश्चन, और फिफ्थ वाला मैंने आपको बताया ये simple harmonic motion and uniform circular motion. ठीक है, इसके कोई भी केस वो आपको दे सकते हैं। तो ये मैंने पांच लॉन्ग क्वेश्चन आपको इस चैप्टर के मार्क करवाए हैं। अब आ जाते हैं चैप्टर नंबर एट जो कि है वेव्स। वेव्स में शुरू में, में तो वो इंक्लूडेड ही नहीं है स्मार्ट सिलेबस में, और उसके बाद जो लॉन्ग बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है इसका वो है speed of sound in air. इसमें आप न्यूटन अजम्पशन भी करेंगे speed of sound in air के साथ और उसकी लेप्लास करेक्शन भी करेंगे। ठीक है, ये पूरा कंप्लीट क्वेश्चन है, बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन है speed of sound in air का। और इसके ये इफेक्ट्स वो अलग से, या तो speed of sound in air का या फिर उसके ये इफेक्ट्स भी अलग से आ सकते हैं, effect of pressure, effect of density, effect of temperature काफ़ी लंबा है, तो ये आपको वो अलग से उसके इफेक्ट्स भी पूछ सकते हैं, effects of the effect of the variation of pressure, density and temperature on the speed of sound. तो ये भी दूसरा लॉन्ग इंपॉर्टेंट है, अलग से आता है। उसके बाद आ जाते हैं जो थर्ड लॉन्ग इसमें इम्पॉर्टेंट है वो आपका स्टेशनरी वेव्स वाला। ये लास्ट टाइम लास्ट पेपर्स में बहुत ज़्यादा आया हुआ है। स्टेशनरी वेव्स क्या होती हैं, इनको आप स्टैंडिंग वेव्स भी कहते हैं। अब लास्ट टाइम पेपर्स में बच्चे ये कंफ्यूज हो गए थे कि स्टैंडिंग वेव्स वाला तो क्वेश्चन ही नहीं है, हालांकि स्टेशनरी वेव्स को ही स्टैंडिंग वेव्स कहते हैं। तो ये एक अहम लॉन्ग क्वेश्चन है आपका। और यही stationary waves in a stress string इस तरह से भी आ सकती हैं, ठीक है। और ये कंप्लीट आ जाएगा स्ट्रेस स्ट्रिंग में, इसमें आप उसकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी भी बताएंगे और ओवरटोन्स के बारे में भी बताएंगे। और उसके बाद stationary waves in air column, ये भी अलग से लॉन्ग क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डॉपलर इफेक्ट अब आपके इस दफ़ा स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं था, तो वरना ये भी बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन हुआ करता था, लेकिन अब ये आपके स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है। तो जो क्वेश्चंस मैंने आपको मार्क करवाए हैं, let's see कौन कौन से क्वेश्चंस मैंने आपको लॉन्ग के तौर पे मार्क करवाए हैं। मैंने आपको uh, जो इसमें लॉन्ग के एक तो speed of sound in air के बारे में बताया है, ठीक है। उसके बाद मैंने उसके इफ़ेक्ट्स आपको बताए हैं, effects of the speed of sound. उसके बाद मैंने आपको तीसरा जो लॉन्ग क्वेश्चन आपको बताया है वो मैंने आपको बताया है इसमें स्टेशनरी वेव्स या स्टैंडिंग वेव्स जिन्हें कहते हैं। उसके बाद चौथा है stationary waves in a stress string वाला क्वेश्चन, ये सारा। और पांचवा क्वेश्चन है आपका stationary waves in air column, ठीक है। तो ये पांच सवाल मैंने आपको इस चैप्टर में से बताए हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम आगे chapter number nine physical optics के बारे में। फिजिकल ऑप्टिक्स में आ, जो सबसे पहले जो लॉन्ग क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपका हाइगन्स प्रिंसिपल आपको पता होना चाहिए। इसके ये दो ही पोस्टुलेट्स हैं, हाइगन प्रिंसिपल क्या होता है, ठीक है। वेव फ्रंट्स जो है ये तो डेफिनेशंस है ना, तो उसके बाद हाइगन प्रिंसिपल क्या है, तो ये आपका पहला लॉन्ग हो गया। उसके बाद आपने define interference and prove the result of the Young's double slit experiment, या uh, जिसे स्लिट सेपरेशन आपने इसकी कैलकुलेट करनी होती है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से। तो ये इंटरफेरेंस की तो डेफिनेशन आएगी, साथ यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट आपका दूसरा अहम लॉन्ग क्वेश्चन हो गया। हाइगन्स प्रिंसिपल के बाद पहले हाइगन प्रिंसिपल और उसके बाद दूसरा लॉन्ग है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट।
उसके ये complete Young double slit experiment आप इसमें लिखेंगे। जो मेन इसकी रे डायग्राम है वो आपने बनानी है। ये वाली डायग्राम अगर आप नहीं भी बनाएंगे तो इसका कोई मसला नहीं है। ये जो आपकी फिगर नंबर 9.3 सी वाली है ये आपने लाजमी बनानी है इस क्वेश्चन के साथ। बाकी ये जो ए और बी वाली आप नहीं भी बनाएंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मेन डायग्राम इसकी ये है, सी वाली रे डायग्राम कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये आपने ज़रूर बनानी होती है। तो ये सारा क्वेश्चन आप यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का करेंगे। उसके बाद जो इसमें इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो है न्यूटन रिंग्स, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन। और उसके बाद आपके पास माइकलसन इंटरफेरोमीटर वाला क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद जो अहम लॉन्ग क्वेश्चन है वो diffraction of X rays by crystals, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक्स रेज की डिफ्रैक्शन जो कि ब्रैग्स इक्वेशन आपने निकालनी है वो कैसे निकालनी है, ज़्यादा डेरिवेशन नहीं है इसमें, एक्सप्लेनेशन और डायग्राम, ये वाली रे डायग्राम आपने बनानी होती है, ठीक है। ये जो फिगर नंबर 9.12 है ये आपने लाजमी बनानी है। और ये तो ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है इसके, ठीक है। तो आगे वो इंक्लूडेड ही नहीं है। तो मैंने आपको कहा diffraction of X rays by crystal वाला क्वेश्चन, और दूसरा मैंने आपको इसमें क्वेश्चन बताया है जो कि इम्पोर्टेंट है वो है माइकलसन इंटरफेरोमीटर, तीसरा न्यूटन रिंग्स वाला है, चौथा आपका यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, और पांचवा मैंने आपको बताया है हाइगन्स प्रिंसिपल, ठीक है, ये शुरू में ये वाला, ठीक है। तो ये पांच सवाल मैंने आपको इस चैप्टर में से बता दिए। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो long optical instruments. Optical instruments में ये शुरू में सारी डेफिनेशन है, लीस्ट डिस्टेंस और डिस्टिंक्ट विजन की डेफिनेशन है, मैग्नीफाइंग पावर क्या होती है, रिजॉल्विंग पावर क्या होती है, magnification, linear magnification, angular magnification, ठीक है ना, ये क्या होती है, ये सारी डेफिनेशंस हैं। और रिजॉल्विंग पावर की भी ये सारी। स्टार्ट जो मेन लॉन्ग क्वेश्चन है वो स्टार्ट होता है सिंपल माइक्रोस्कोप से, सिंपल माइक्रोस्कोप विद डायग्राम, ये जो दो डायग्राम्स है इसकी, तो ये कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है सिंपल माइक्रोस्कोप। उसके बाद सेकंड लॉन्ग जो इंपॉर्टेंट है वो है कंपाउंड माइक्रोस्कोप विद डायग्राम, ठीक है, ये वाला कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन आप करेंगे। और थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, ठीक है, ये थर्ड इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। ये इनकी डायग्राम्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा डेरिवेशन नहीं है, डायग्राम्स का बहुत अहम रोल है, तो इसकी आप प्रैक्टिस करें पहले टेलीस्कोप वाले में भी, और ये देखें आप कंपाउंड माइक्रोस्कोप के अंदर भी, और जो मैंने तीसरा बताया आपको सिंपल माइक्रोस्कोप के अंदर भी, इन सब में डायग्राम्स जो हैं ये रे डायग्राम्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये इनकी आपने प्रैक्टिस पहले से ही करनी थी। ये तीन मैंने आपको क्वेश्चन बताए हैं इसमें। उसके बाद स्पेक्ट्रोमीटर का चौथा सवाल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, ठीक है। और उसके बाद स्पीड ऑफ लाइट, ये कैसे आप कैलकुलेट करते हैं, पांचवा सवाल, ये बहुत अहम है विद डायग्राम, ठीक है। तो ये पांच सवाल मैंने आपको बताए लॉन्ग जो कि इस चैप्टर के इम्पॉर्टेंट थे।
उसके बाद अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं आगे, तो आपके स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है, ये मैंने आपको पाँच सवाल इसके बता दिए, ठीक है। तो पाँच सवाल आपको याद हो गए होंगे, simple microscope, compound microscope, astronomical telescope, spectrometer और स्पीड ऑफ लाइट वाला क्वेश्चन, ये मैंने आपको बताए हैं इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। अब आ जाते हैं हमारा last chapter heat and thermodynamics. इसमें कौन कौन सा, सबसे पहला सवाल ही बहुत इंपॉर्टेंट है प्रेशर ऑफ गैस वाला, लेकिन प्रेशर ऑफ गैस से पहले वो आपको ये काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस ये पता होनी चाहिए कि क्या काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के जो पाँच पॉइंट्स हैं। तो प्रेशर ऑफ गैस का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका प्रेशर ऑफ गैस। उसके बाद दूसरा लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपके पास आ जाता है इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर, दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन है आपका इस चैप्टर का। और उस इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर में डेरिवेशन ऑफ गैस लॉज, ये आप चलें इसको थर्ड कंसीडर कर लें, third derivation of gas laws, Boyle's law, Charles law, ये आप इसको बेशक अलग से कंसीडर कर लें। ये तीसरा लॉन्ग आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। आ, बाकी आपके पास ये जो है इंटरनल एनर्जी वाला क्वेश्चन, ये सारी डेफिनेशंस हैं इसके अंदर, और वर्क एंड हीट वाला हो सकता है आपके पास, ठीक है। तो वर्क एंड हीट वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसमें। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, ठीक है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के साथ उसके ये जो पोस्टुलेट्स हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस है या उसके साथ जो उसका एडियाबैटिक प्रोसेस है, ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के अंदर ही आते हैं, ठीक है। जब आप फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की इक्वेशन को बताएँगे तो उसके अंदर आइसोथर्मल प्रोसेस और एडियाबैटिक प्रोसेस भी बताएँगे। उसके बाद ये molar specific heat of a gas, इसकी ये डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, derivation of C P minus C V is equal to R, तो ये भी लॉन्ग में आती है। और Carnot engine and Carnot theorem, ये अहम लॉन्ग सवाल है। कार्नट हीट इंजन चूंकि बेस करता है सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के ऊपर ना, तो आपको सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो कार्नट हीट इंजन और उसके ये जो कार्नट थ्योरम है ये इसके अंदर ही आता है सारा कुछ, और फिर उस कार्नट थ्योरम के साथ जो आपने डेरिवेशन की, ये अहम लॉन्ग क्वेश्चन है इस चैप्टर का, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन हो गया। उसके बाद आ, आगे कोई क्वेश्चन अहम नहीं है, तो हम देख लेते हैं हमने कितने क्वेश्चन किए हैं। एक तो Carnot engine and Carnot theorem एक सवाल हो गया। दूसरा सवाल जो मैंने आपको बताया वो है molar specific heats of a gas, उसके अंदर ये जो मैंने आपको बताई कि ये अहम डेरिवेशन है इसकी C P minus C V equal to R वाली। तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन जो है मैंने आपको बताया है वो है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के साथ उसकी ये जो एप्लीकेशन है आइसोथर्मल प्रोसेस और एडियाबैटिक प्रोसेस, ये इसके अंदर इंक्लूड होंगी। और चौथा लॉन्ग क्वेश्चन है वर्क एंड हीट वाला, ठीक है, इसकी ये छोटी सी डेरिवेशन है, साथ ही डायग्राम्स हैं और ये ग्राफ भी है। तो उसके बाद मैंने आपको क्वेश्चन बताया है, पांचवा सवाल जो है वो है आपका इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर वाला, जिसके और उसके अंदर मैंने आपको बताया कि डेरिवेशन ऑफ गैस लॉज भी पूछ सकते हैं, बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ।
ठीक है। अ, अगर ये आप अलग करना चाह सकते हैं तो आप इसको अलग भी कर सकते हैं, यानी ये अलग भी आ सकता है इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर में अगर आएगा तो सिर्फ इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर करनी है, अगर गैस लॉज का पूछेंगे तो सिर्फ ये दो लॉज आपने बताना है। तो आप इसे फाइव एंड सिक्स क्वेश्चन कह सकते हैं। और लास्ट क्वेश्चन सातवां जो मैंने बताया बहुत इंपॉर्टेंट, वो क्या है आपका, वो ये है प्रेशर ऑफ गैस वाला, ठीक है। तो ये आपके सेम इस चैप्टर के सिर्फ सात ज़्यादा लॉन्ग क्वेश्चंस मैंने आपको बताए हैं, बाकी सारे चैप्टर्स के जो हैं वो छोटे-छोटे लॉन्ग, मतलब इतने ज़्यादा नहीं है, चार क्वेश्चन है किसी के इंपॉर्टेंट, किसी के पांच क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन में ज़रा ज़्यादा लॉन्ग, अ, जो है वो इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप ज़रा अच्छे से देख लें। तो I hope students जितनी मैंने आज आपको ये इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर की है, आप इससे, आपको इंशाल्लाह इससे फ़ायदा होगा। और जब आप पेपर में जाएंगे आप ये वाले क्वेश्चंस अच्छे से रिवाइज़ करके जाएंगे। अगर आप इसका एवरेज निकालें तमाम चैप्टर्स का तो ये मैक्सिमम जो है आपके इलेवन चैप्टर्स हैं। अगर हम एक चैप्टर से फाइव भी एवरेज फाइव क्वेश्चंस की भी निकालते हैं कि वो इंपॉर्टेंट है तो फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस बनते हैं आपकी पूरी बुक में से जो लॉन्ग क्वेश्चन है। अगर आप उनकी रिवीजन कर लें एक दफ़ा पेपर से पहले तो इंशाल्लाह आपके लॉन्ग क्वेश्चंस में भी पूरे मार्क्स आएंगे। शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में भी मैंने जैसे आपको बताया आपने कोई, अ, उसमें, अ, जो है वो नहीं छोड़ना, कोई क्वेश्चन, कोई चॉइस नहीं करनी। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन एक्सरसाइज वाले भी और बीच में चैप्टर्स के डेफिनेशंस में भी आपने, अ, जो है वो गौर से आपने तैयार करनी है ताकि उसमें कोई उसके फोर्टी फोर मार्क्स आपके सिक्योर हो जाए। और ये जो मैंने लॉन्ग क्वेश्चन आपको बताया इंशाल्लाह इसी में से आपको लॉन्ग क्वेश्चंस भी आ जाएंगे पेपर में। आप इसे अच्छे से प्रिपेयर करें, इनकी प्रैक्टिस करें, लिख के प्रैक्टिस करें, क्योंकि Physics और मैथ्स ऐसा होता है जो आप ज़ुबानी नहीं करते, उसको आपको लिख के उसकी डायग्राम्स, Physics में डायग्राम्स, ये जो ग्राफ्स हैं या डायग्राम्स हैं, इनकी प्रैक्टिस करें तो इंशाल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा और आप eighty five out of eighty five marks भी सिक्योर कर सकते हैं अपने Physics के पेपर में। I wish you a very best of luck for your exams. I hope आपके एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे से होंगे। आपने अपनी प्रिपरेशन जो है वो कंप्लीट करनी है, अब तक आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट होनी चाहिए और इंशाल्लाह, अ, आपको जो मैंने मार्क करवाए हैं क्वेश्चन, इससे बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है और फ्रूटफुल लगी है तो आप इसको लाइक भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। और, अ, मेरे चैनल को अगर अभी आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि, अ, आपको जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं वो फ़ौरन वसूल हो जाए। तो अंटिल the next lecture अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।